सीधा सवाल आपसे ये है कि इस बार उत्तर प्रदेश में क्या हो गया? अगर मैं आपसे सीधे सवाल पूछूँ कि उत्तर प्रदेश में इतनी कम सीटें क्यों आई, तो आप क्या कहेंगे?
देखिए, उत्तर प्रदेश में कम सीटें आने के पीछे सबसे बड़ा Reason ये है कि भारतीय जनता पार्टी अस्वस्थ थी कि राम मंदिर के वजह से हम उत्तर प्रदेश में 70 प्लस जाने वाले हैं। उनके कार्यकर्ता अस्वस्थ थे और इस बार जो है आरएसएस जिस मातृ संगठन से हम लोग आते हैं, वो उस प्रकार से इन्वॉल्वमेंट नहीं दिखा पाया जिस प्रकार से जो है 2014 के चुनाव में, 2019 के चुनाव में दिखाया था।
हम्म।
ये सबसे बड़ा कारण और साथ ही साथ उत्तर प्रदेश, बिहार और राजस्थान में सीटें कम होने के पीछे का सबसे बड़ा Reason जो है वो अ, कहीं नहीं तो कहीं जो है अ, जो अग्निवीर योजना थी उसको जो है अंडर करंट जो है उस चीज को लोगों ने नहीं समझ पाया, राजनीतिक गलियारे में लोग नहीं समझ पाए, वो युवाओं के दिल में था एक चीजें और वो जो है बैकफायर किया और अग्निवीर की वजह से जो है 50 सीटें जो है नुकसान हुआ। आप जो है उत्तर प्रदेश में जो है आप कार्यकर्ता जो है उस प्रकार से एक्टिव नहीं हुए, क्योंकि सब सोच रहे थे कि राम मंदिर तो बन गया और मोदी जी का नारा 400 पार है और 70 प्लस तो हम उत्तर प्रदेश में जीत ही जाएंगे किसी भी हाल में। तो कार्यकर्ता अस्वस्थ हो गए, अपने घरों में रह गए, वो जो है उस प्रकार से एक्टिव नहीं हुए। तो उत्तर प्रदेश में इस कारण से जो है किसी भी हाल में जो है 25 से 30 सीटों का लॉस हो गया।
पर manish kasyap भाई, आपको ये नहीं लगता कि यूपी को एटलीस्ट राम मंदिर इतनी बड़ी 500 साल लग गए उस मंदिर को बनाने में, हिंदुओं की आस्था है, इतना बड़ा एक you know एक काम करने के बाद बीजेपी एक वोट तो डिजर्व करती थी, एक बार के लिए तो कम से कम डिजर्व करती थी यूपी से।
एक, एक कहानी जो है पूरी दुनिया को जाननी चाहिए।
हाँ।
सियालकोट एक जगह है पाकिस्तान में, जहां पे आजादी के बाद जो है आ, लोगों के अंदर जो है लड़ाई हुआ। फिर सोचा गया, आ, वो लोग बोले, हिंदू लोग बोले कि इसे जो है भारत में मिला देना चाहिए और मुस्लिम लोग बोले कि इसे पाकिस्तान में मिला देना चाहिए। सियालकोट में मुसलमानों की जनसंख्या सिर्फ और सिर्फ 1,35,000 था उस समय 1947 में, और हिंदुओं की जनसंख्या जो है 2,50,000 था। यानी मुसलमानों के जनसंख्या से हिंदुओं की जनसंख्या 1,15,000 ज्यादा था।
हम्म। हम्म।
तो भारत के प्रधानमंत्री उस समय के वर्तमान नेता जो है जवाहरलाल नेहरू और वहां के जिन्ना, इन लोगों ने निर्णय लिया कि यहाँ पे वोट होगा और ज्यादा वोट जिस पक्ष में गिरेगा वो पक्ष की बातों को माना जाएगा। अगर हिंदू पक्ष में गिरा तो सियालकोट को जो है भारत में मिला लिया जाएगा और मुस्लिम पक्ष में गिरा तो सियालकोट को जो है पाकिस्तान में मिला दिया जाएगा। कमाल की बात है, मुसलमानों की जनसंख्या सिर्फ 1,35,000, हिंदुओं की जनसंख्या 2,50,000, 1947 वोट होता है और मुस्लिम लोगों को के पक्ष में जो है 1,50,000 वोट मिलता है। मुस्लिम लोगों के पक्ष में जनसंख्या 1,35,000, वोट मिलता है 1,50,000, यानी 15,000 हिंदू वोट दिए थे, ठीक है। और हिंदुओं के पक्ष में सिर्फ और सिर्फ 1,25,000 वोट गिरता है, सिर्फ 1,25,000 वोट। यानी कहने का मतलब है कि 1,25,000 हिंदू तो वोट ही नहीं दिए, या वोट दिए तो वो मुसलमानों के पक्ष में वोट दे दिए।
जहाँ पे सियालकोट में हिंदू सो गए थे आजादी के समय में, ढाई लाख हिंदू थे, एक लाख पैंतीस हजार जो है मुसलमान थे, आज वहां पे 650 हिंदू बचे हैं सियालकोट। ये कहानी जो है इसलिए भी बतानी जरूरी है कि जब मुगल शासक हमारे देश में आए, उस समय कुछ हिंदू सोए हुए थे और अपने घरों में जो है मुगल शासकों को जगह दिए। वो जो हमारे घरों में घुसे और घर में घुसने के बाद उन्होंने हमारे ही मंदिरों को तोड़ा, हमारे ही ऊपर जो है अनेकों साल राज किया।
हुँ।
फिर अंग्रेज जब आए तो हमने अपना घर दिया, अंग्रेजों के साथ मिलके जो है बहुत सारे लोग जो है जयचंद बन गए और उसके बाद से अंग्रेज ने 200 साल राज किया। ये पूरे दुनिया में रिसर्च का विषय हो गया है और रिसर्च का विषय इसलिए भी हो गया है कि अयोध्या जैसा जगह जहां पे साधु महात्मा रहते हैं, जहां पे हिंदुवादी लोग रहते हैं, जहां पे राम मंदिर बना और पूरे भारत में पिछले 10 साल में, पूरे भारत ही की नहीं पूरे दुनिया में पिछले 10 साल में अगर सबसे ज्यादा विकास किसी एक शहर में हुआ है, पूरी दुनिया का मैं बात कर रहा हूं, किसी एक शहर का सबसे ज्यादा विकास हुआ है तो वो अयोध्या है। या मतलब ये है कि साफ-साफ विकास के नाम पे हर बार वोट नहीं पड़ता है।
हुँ।
ये, ये अयोध्या ने साबित कर दिया। धर्म के नाम पे हर बार वोट नहीं पड़ता है, ये राम मंदिर ने साबित कर दिया। और सोए ही हुए हिंदुओं के वजह से कभी-कभी हिंदुओं पे, करसेवकों पे गोली चलाने वालों की सरकार उस जगह पे बन जाती है जहां पे हिंदू बहुसंख्यक है। ये अयोध्या ने साबित कर दिया। तो अयोध्या ने 3 सबक हम लोगों को सिखाया। गोली चलाने वाली की सरकार बनी, जिन समाजवादी पार्टी के नेताओं ने 1990 में करसेवकों के ऊपर गोली चलाई थी और कर-, करसेवकों का लाश जो है सरयू नदी में फेंक दिया गया था और सरयू नदी का पानी लाल हो गया था। वो लाल टोपी वालों की सरकार जो है अयोध्या में तब आई जब राम मंदिर का निर्माण हुआ, दशरथ मेडिकल कॉलेज का निर्माण हुआ और महर्षि वाल्मीकि मेडिकल कॉलेज का निर्माण हुआ, तो, अ, तो महर्षि वाल्मीकि, अ, एयरपोर्ट का निर्माण हुआ, सड़कें चौड़ी हुई और पूरे भारत में सबसे ज्यादा पिछले 10 साल में इन्वेस्टमेंट किसी एक पर्टिकुलर शहर में हुआ तो वो अयोध्या है।